Poshan tracker में पंजीकृत लाभार्थियों का आप सभी को e-KYC करना है। जब से आपका Poshan tracker में नया अपडेट 21.2 आया हुआ है तो आपको एक नया ऑप्शन beneficiary e-KYC का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जिस प्रकार से आप सभी लोगों ने अपने आंगनबाड़ी वर्कर और आंगनबाड़ी हेल्पर की e-KYC को कंप्लीट किया है, ठीक उसी प्रकार से आप सभी को अब Poshan tracker में पंजीकृत लाभार्थियों का e-KYC करना है। इस संबंध में आपके विभाग के द्वारा आप सभी को लेटर भी दे दिया गया होगा और ये उत्तराखंड सरकार के द्वारा Poshan tracker में पंजीकृत लाभार्थियों की e-KYC के संबंध में दिया गया लेटर है, तो इसे आप लोग देख सकते हैं। आपके विभाग के द्वारा भी आपके राज्यों में दे दिया गया होगा। तो इस प्रकार से हम लोग e-KYC किस तरह से करेंगे वो देखें। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं।
तो
यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना Poshan tracker ओपन करना है। उसमें आपको एक्सेस सेंटर यानी जो आपका होम पेज है उसमें आपको beneficiary का ऑप्शन दिखाई देगा, beneficiary e-KYC। तो आप लोग सबसे पहले इसे क्लिक करेंगे और उसके बाद दूसरा नंबर आपके सामने लाभार्थियों की लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो जो भी आपके Poshan tracker में जितने भी पंजीकृत लाभार्थी हैं, गर्भवती, स्तनपान एंड जीरो से छः साल तक के बच्चे, उन सभी का आपको e-KYC करने के लिए यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। एंड उसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको दिया जाएगा, वहाँ पे आपको जिस भी लाभार्थी का e-KYC करना है उसके सामने आपको कंप्लीट e-KYC का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग इसे क्लिक करेंगे। जैसे आप लोग e-KYC complete वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो आपके सामने फिर इस तरह का पेज आएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कंफर्म एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप लोग को इस तरह से समझाया गया है। जैसे आप लोग क्लिक एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। आप लोग देख सकते हैं इस बॉक्स में आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। जिस भी लाभार्थी का आप लोग e-KYC कर रहे हैं उसका आधार नंबर दर्ज कीजिएगा। एंड उसके बाद नीचे आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसमें कैप्चा लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको जिस भी लेटर में कैप्चा लिखा हुआ है आप लोग उसको यहाँ पे इस बॉक्स में नोट कीजिएगा। सेम आपको उसी प्रकार से यहाँ पे दर्ज करना है। एंड उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप लोग इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। एंड जैसे आप लोग नेक्स्ट वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपके सामने फिर इस तरह का पेज आता है। तो यहाँ पे आपको ओटीपी आएगा, यानी आपने इससे पहले जो अपना आधार नंबर दर्ज किया हुआ है उस आधार से लिंक मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में नोट करना है, यहाँ पे दर्ज करना है। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू करना है। यहाँ पे आपका आधार से लिंक मोबाइल नंबर कौन सा है उसका लास्ट का चार अंक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ओटीपी दर्ज करेंगे। तो उसके बाद नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है।
जैसे आप लोग कंटिन्यू वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे e K Y C request successful का ऑप्शन आता है, यानी आपकी जो e-KYC है लाभार्थी की वो कंप्लीट हो जाएगी। आपके सामने कंप्लीट का ऑप्शन इस प्रकार से आएगा, तो यहाँ पे आप लोग इस प्रकार से देख सकते हैं। और जैसे आपकी e-KYC कंप्लीट हो जाएगी तो आपके यहाँ पे नी, नीचे गो टू बैक का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से आप लोग गो टू बैक वाले ऑप्शन को क्लिक करके अपना बैक अपने होम पेज पे जा सकते हैं। और जैसे आप लोग होम पेज पे जाएंगे तो उसके बाद आपको उस लाभार्थी का e-KYC चेक करना है। जिस भी लाभार्थी का आप लोग e-KYC कंप्लीट कर रहे हैं, सक्सेसफुल हो जा रहा है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, चेक करने के लिए उस लाभार्थी के नेम के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लोग नेम के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पे आपको उस लाभार्थी का फाइल कार्ड ओपन हो जाएगा। उसमें आपको नीचे एक ऑप्शन आएगा e-KYC कंप्लीट का, तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आपको e-KYC कंप्लीट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको कंप्लीट लिखा हुआ दिखाई देगा। एंड जिस भी डेट में उसका आपने e-KYC कंप्लीट किया है वो डेट भी आपको वहाँ पे मेंशन होगी। तो इस प्रकार से आप लोग सभी poshan tracker पे पंजीकृत लाभार्थियों का e-KYC कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये ग्राफिक के तौर पे समझाया गया है, तो इसकी जो हम एक नया वीडियो अपलोड करेंगे कि किस तरह से आपको poshan tracker पे जाके करना है। यदि आपको इस तरह से समझ में नहीं आता है तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। और यदि आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हमारी इसी प्रकार की poshan tracker से संबंधित जानकारियाँ सबसे पहले देखने को मिल पाए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।